ओ, मैं खुद चौंक गया। जी हाँ दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट ने Windows 11 के अंदर एक नया अपडेट लाया है। अगर आप एक विंडोज यूजर हो तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना चाहिए। Windows 11 के अंदर File Explorer के लिए Tab Option एक नया अपडेट है और बहुत सारे अलग-अलग इंटरेस्टिंग फीचर्स है इसके। तो अगर आप जानने में इंटरेस्ट हो तो वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, complete technology चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। शुरू करते हैं माइक्रोसॉफ्ट का ये नया अपडेट का इंफॉर्मेशन वाला वीडियो। Let's begin.
तो दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट ने Windows 11 के अंदर File Explorer में कौन सा नया अपडेट लाया है वो दिखाने के लिए मैं आ चुका हूं मेरे डेस्कटॉप के ऊपर और यहाँ पे मैं प्रेस कर रहा हूँ विंडोज़ ई। जैसे मैंने विंडोज़ ई प्रेस किया, File Explorer ओपन हो गया और आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे टैब आया है, होम टैब, और होम टैब के बाजू में यहाँ पे एक प्लस Option आपको दिखाई दे रहा है जहाँ से आप और भी टैब ऐड कर सकते हैं। जैसे मैंने इस प्लस पे क्लिक किया और एक होम टैब ऐड हो चुका है यहाँ पे, और मैं इसमें सपोज आउटपुट फोल्डर ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैंने फिर से प्लस पे क्लिक किया, यहाँ पे मैं एक्सेल फाइल्स ओपन करता हूँ। यहाँ पे आप प्लस पे क्लिक कर सकते हैं या नया टैब लेने के लिए आप कीबोर्ड पे कंट्रोल टी बटन प्रेस कर सकते हैं। जैसे आप क्रोम ब्राउज़र में या फिर माइक्रोसॉफ्ट एज ब्राउज़र में नए टैब लेते हैं ना, वैसे यहाँ पे अभी आप File Explorer के अंदर भी टैब ले सकते हैं और अलग-अलग फोल्डर यहाँ पे इन टैब में आप ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ पे जैसे ही मैं कंट्रोल टी बटन प्रेस करता हूँ तो नया टैब ऐड होता है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे होम पे ही रीडायरेक्ट हो जाता है ये। तो इसे अगर मैं चेंज करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे तीन डॉट जो Option दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे क्लिक करूँगा, राइट। मैं फोकस करता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पर मैंने क्लिक किया। इसके बाद यहाँ पे ऑप्शंस दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे क्लिक कीजिए। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा। इस डायलॉग बॉक्स में यहाँ पे ओपन File Explorer में होम की जगह आप दिस पीसी सिलेक्ट कीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे दिस पीसी रखा एज ए डिफॉल्ट और अप्लाई ओके कर दिया। अब मैं कंट्रोल टी बटन अगर प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे दिस पीसी ओपन होगा इसके बाद, राइट। तो यहाँ पे अभी मैंने ढेर सारे टैब ओपन किए। फिलहाल मेरा सिलेक्शन दिस पीसी पे और मैं यहाँ पे होम पे आना चाहता हूँ लेफ्ट साइड के टैब पे, तो मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल शिफ्ट और टैब बटन प्रेस करूंगा और लेफ्ट में आना चाहता हूँ control shift tab, control shift tab, control shift tab. आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं लेफ्ट में आ रहा हूँ। और राइट में जाना चाहता हूँ कंट्रोल टैब, एक एक टैब आगे जाना चाहता हूँ कंट्रोल टैब बटन प्रेस करूँगा कीबोर्ड से, राइट। कंट्रोल टैब से या कंट्रोल शिफ्ट टैब से इन टैब के बीच में आप मूव हो सकते हैं, या किसी भी टैब पे डायरेक्टली जंप करना है। जैसे मुझे आउटपुट टैब पे डायरेक्टली जंप करना है तो ये दो नंबर का टैब है, तो मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल टू बटन प्रेस करूंगा तो डायरेक्टली मैं इस टैब पे जंप हो जाऊंगा। मैं कीबोर्ड पे कंट्रोल थ्री करता हूं, ये देखिए आप कंट्रोल फोर, कंट्रोल फाइव, एक एक टैब आगे जाएंगे, कंट्रोल वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, इस तरह से आप यहाँ पे टैब के बीच में स्विच भी हो सकते हैं। और अगर मुझे ये टैब क्लोज करना है तो डायरेक्टली मैं यहाँ से तो एक्स बटन दिखाई दे रहा है ना छोटा सा, यहाँ पे क्लिक करके मैं क्लोज कर सकता हूँ, या कीबोर्ड पे आप कंट्रोल डब्ल्यू बटन दबा दीजिए। जो भी टैब सिलेक्टेड है, ये टैब सिलेक्टेड है, कंट्रोल डब्ल्यू बटन दबाने से ये क्लोज हो जाएगा। तो कंट्रोल डब्ल्यू बटन से यहाँ पे टैब क्लोज होता है, कंट्रोल टी बटन से नया टैब ऐड हो जाता है। या फिर टैब के ऊपर राइट क्लिक करके भी आप टैब को क्लोज कर सकते हैं, या फिर इस टैब को छोड़ के बाकी के सभी क्लोज करने हैं तो आप क्लोज अदर टैब्स पे क्लिक करेंगे तो बाकी के सारे के सारे टैब यहाँ पे क्लोज हो जाएंगे। और दोबारा अगर आपको इनको ओपन करना है तो आप इस तरह से ओपन कर सकते हैं। आपकी जो फाइल्स आपको ओपन करनी है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ऐसे इस टैब में ये फाइल ओपन करनी है, इस टैब में ये फाइल ओपन करनी है, मतलब ये पर्टिकुलर फोल्डर यहाँ पे इस टैब में आपको दिखाई देगा।
ये वीडियो तो आगे चलते रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट करना। साथ में अगर चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन पे क्लिक करना ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। और मेरी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में मेरी वेबसाइट है जहां से आप सीख सकते हैं घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज। कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स है, कंप्यूटर मास्टरी कोर्स है, ढेर सारे कंप्यूटर के कोर्सेज अवेलेबल है। एक बार जरूर चेकआउट कीजिए। बहुत ही कम फीस में मैंने आईएसओ Certificate के साथ ये कोर्सेज अवेलेबल करके दिए हैं, तो चेक करने में क्या जाता है, जरूर चेकआउट कीजिए। फिलहाल तो अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं।
अब यहाँ पे जो बुक वन एक्सेल फाइल दिखाई दे रही है, ये सपोज मुझे आउटपुट फोल्डर में यहाँ पे कॉपी करनी है, तो मैं क्या करूँगा, इस बुक वन फाइल को सिलेक्ट रखूंगा, उसके बाद इसके ऊपर माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करके रखूंगा, मतलब माउस का लेफ्ट बटन प्रेस करके रखना है और ड्रैग करना है, और ड्रैग करके आउटपुट फोल्डर में आऊँगा और नीचे यहाँ पे इस तरह से मैं इस फाइल को ड्रॉप कर दूंगा, तो यहाँ पे ये फाइल कॉपी हो जाएगी। ईजिली आप इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं इस तरह से। तो कोई भी फाइल अगर आप यहाँ से कॉपी करना चाहते हैं, दो चार फाइल और भी चाहते हैं, तो आप इन्हें एक साथ सिलेक्ट कर सकते हैं। और सभी फाइल को एक साथ अगर आपको सिलेक्ट करना है तो यहाँ पे क्लिक करके सिलेक्ट ऑल ऑप्शन भी दिया गया है, सभी फाइल को आप सिलेक्ट कर सकते हैं एक साथ। और इनका सिलेक्शन हटाना है तो वहाँ पे जाकर दोबारा सिलेक्ट नन पे क्लिक कर सकते हैं आप। हाँ, अगर आपने यहाँ पे सपोज ये चार फाइल पाँच फाइल सिलेक्ट की और इन्हें छोड़कर बाकी की फाइल सिलेक्ट करनी है, मतलब पाँच से लेकर तेरह मैंने सिलेक्ट की, लेकिन अभी इन्हें नहीं कॉपी करनी, इनको छोड़कर बाकी की करनी, जैसे ऊपर की वन टू फोर और नीचे की फाइल्स। तो उसके लिए सिलेक्ट की हुई फाइल्स को इन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे एक ऑप्शन दिया गया है, इन्वर्ट सिलेक्शन। ये देखिए, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑप्शन है, इन्वर्ट सिलेक्शन, मतलब वो फाइल यहाँ पे नहीं सिलेक्ट होगी, बाकी की सारी फाइल सिलेक्ट हो जाएगी। और हाँ, जो सिलेक्ट की हुई फाइल है उन सभी का पाथ अगर आपको कॉपी करना है तो यहाँ पे जाकर ही आप यहाँ पे कॉपी पाथ बटन पे क्लिक कर सकते हैं। देखिए कॉपी पाथ बटन पे क्लिक कीजिए, जैसे आप इसे कॉपी पाथ कर लेते हैं उसके बाद आप एक्सेल शुरू कीजिए और एक्सेल के अंदर आप इस पाथ को पेस्ट कर सकते हैं। ये देखिए सारी की सारी फाइल्स जो आपने कॉपी की थी उसका पाथ आपको यहाँ पे एक्सेल में दिखाई देगा। इसके अलावा आपने जितनी सिलेक्ट की हुई फाइल है उन सभी को कॉम्प्रेस करना है। जैसे मैंने सपोज कंट्रोल लेकर के सारी सिलेक्ट कर ली और यहाँ पे क्लिक करके मैं कॉम्प्रेस करना चाहता हूँ तो कॉम्प्रेस टू जिप फाइल, मतलब यहाँ पे एक जिप फाइल बन जाएगी इन सभी को कॉम्प्रेस करके। जब आपको इन फाइल्स को ईमेल करना है सभी फाइल को, तो आप कॉम्प्रेस टू जिप करके उन्हें ईमेल कर सकते हैं। इसके अलावा जब आप होम टैब में आते हैं तो होम टैब में आपको क्विक एक्सेस जो ऑप्शन है यहाँ पे मिल रहा है। इसके पहले क्विक एक्सेस जो ऑप्शन था वो आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में मिलता था होम की जगह, लेकिन क्विक एक्सेस ऑप्शन अभी यहाँ पे दिया गया है। उसके नीचे आपको फेवरेट्स ऑप्शन दिया है और उसके नीचे रिसेंट्स दिया है। अब इस फेवरेट मतलब बेसिकली क्या होता है, जैसे आप एग्जांपल ले लो, एक्सेल के अंदर जब हम फाइल मेनू में जाते हैं तो यहाँ पे आपको रिसेंट और पिन फाइल मिलती है। तो ये पिन फाइल जो होती है ना बेसिकली ये होती है यहाँ पे फेवरेट्स। मतलब अभी अगर आपको कोई फाइल यहाँ पे फेवरेट्स में ऐड करना है तो आप कर सकते हैं, जो कि पिन होगी आपके लिए, और आप हमेशा अगर उसे ओपन करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मुझे यहाँ पे Excel practice file for above video ये वाली फाइल पिन करनी है तो मैं राइट क्लिक करूँगा और उसे ऐड टू फेवरेट्स करूँगा।
जैसे मैंने इसे ऐड टू फेवरेट्स की तो ये यहाँ पे ऐड टू फेवरेट्स हो जाएगी। जब भी मैं इसे ओपन करना चाहता हूँ मैं यहाँ से क्विकली ओपन कर सकता हूँ। तो ये पिन करने जैसा ही है दोस्तों। और इसके नीचे रिसेंट फाइल दिया है, जो आपने रिसेंटली एक्सेस की फाइल है वो सारी यहाँ पे दिखाई देगी। और आप नहीं चाहते ये फाइल्स दिखाना तो आप यहाँ पे थ्री डॉट्स पे क्लिक करो। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शंस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें आपको नीचे ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पे show recently use files, show frequently use folders, show files from office dot com. ये आप यहाँ पे अनचेक कर सकते हैं। ये अनचेक करने के बाद ये रिसेंट ओपन फाइल्स यहाँ पे नहीं दिखाई देगी। अगर आप नहीं चाहते इन्हें दिखाना तो आप इन्हें हाइड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको यहाँ पे कोई पर्टिकुलर एक्सेल वर्ड की फाइल अगर फिल्टर करनी है तो यहाँ पे आप फिल्टर पे क्लिक कीजिए और डायरेक्टली आप यहाँ से फाइल को फिल्टर कर सकते हैं। जैसे आपको वर्ड की फाइल ही देखनी है, एक्सेल की, पावर पॉइंट की, इमेजेस, तो आप यहाँ पे क्लिक करो, बस इमेजेस ही आपको रिसेंट फाइल में से दिखाई देगी। आपको बस वर्ड की फाइल देखनी है रिसेंट फाइल में से, या फिर वीडियोज़ देखने हैं तो वीडियोज़ ही दिखाई देंगे। तो इस तरह से आप क्विकली फाइल्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ माइक्रोसॉफ्ट ने Windows 11 के अंदर ऐड की है। और अगर आपने अब तक Windows 11 में अपग्रेड नहीं किया तो मैं रिकमेंड करूंगा अपग्रेड कीजिएगा ज़रूर। Thank you very much for watching this part guys.
So so, कैसा लगा दोस्तों ये अपडेट? मुझे तो काफी इंटरेस्टिंग लगा है, आपको भी इंटरेस्टिंग लगा तो कमेंट जरूर लिखना, साथ में शेयर करना वीडियो को। डिस्क्रिप्शन में मैंने सारी लिंक्स दिए, जरूर चेकआउट करना। और मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। Bye bye.